चलिए फ्रेंड्स, तो आज बनाते हैं हम ग्वार की फली की सब्जी। जी हाँ, इसे क्लस्टर बीन भी कहते हैं। तो चलिए इसे बनाते हैं। सबसे पहले इसे हम तोड़ लेंगे। इसको हमने इस तरह से तोड़ लिया है और उसको अच्छे से धो लेंगे। तो देखिए इस तरह से आप पानी के अंदर डालकर अच्छे से उनको रगड़िए ताकि इनके अंदर की मिट्टी हो या मेल हो या जो भी हो सब निकल जाए। और बस इस तरह से उसे हाथों की सहायता से पानी को छानते हुए निकाल लेंगे। आप चाहे तो छन्नी में भी कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से निकालने के बाद अब इसे रख देते हैं साइड में। और अब रखते हैं कढ़ाई गैस के ऊपर। उसमें डालेंगे हम एक छोटी चम्मच तेल। जी हाँ, छोटा सा चम्मच तेल डालना है क्योंकि हमें पहले जो है बीन्स है इसे हमें पकाना है। तो इसे किसे कैसे पकाएंगे, तो इसे क्या करेंगे हम इस तेल के अंदर थोड़ा सा इस तरह से फ्राई करेंगे और बस इसे ऐसे ही हम ढककर पकाएंगे। ये जो बीन्स होती है ये अपने आप पक जाती है। तो इस बात का हम ध्यान रखेंगे कि ये नीचे लगे नहीं, इसलिए आप बीच बीच में चलाते रहिएगा, जिससे क्या होगा ना कि ये नीचे लगेगी नहीं। अब क्या करेंगे, मसाला तैयार करेंगे। तो हमने ले लिया है आधी कटोरी मूंगफली के दाने भुने हुए और तो आधी कटोरी जो पिसा हुआ नारियल आता है ना मार्केट में, ये वही वाला नारियल है। चलिए अब इसे हम पीस लेते हैं। देखिए इस तरह से हमें महीन पीस लेना है। अब इसे हम रख देते हैं साइड में और अब हम चेक कर लेते हैं हमारी जो फली है वो पक चुकी है या नहीं। तो चलिए इसे चेक करते हैं। तो देखिए इस तरह से अब इसे हम थोड़ा सा चलाएंगे और अब इसे हम एक चम्मच में, देखिए चम्मच में थोड़ा सा लीजिएगा और हाथों से दबा कर देखिएगा तो ये भी हमारी कच्ची है। तो इसे हम दो मिनट के लिए और पकने के लिए रख देंगे। तो चलिए इसे अब दे रख दो मिनट के बाद हम चेक करते हैं। तो देखिए अब ये हमारी जो फली है ये काफ़ी हद तक पक चुकी है, यानी ये नाइन्टी परसेंट पक चुकी है। अब इसे हम निकाल लेंगे एक अलग प्लेट में। इसको हम निकाल के रख लेते हैं। तो देखिए हमारी ये पकी हुई है। तो इसे आप एक प्लेट लीजिएगा और उसे अलग निकाल कर रख देंगे। देखिए इस तरह से। तो देखिए मैंने सारी फली को निकाल लिया है। अब इसे रख देंगे साइड में। अब उसी कढ़ाई में डालेंगे हम तेल, यानी सब्जी के लिए जितना तेल चाहिए उतना। तो देखिए अब उसे गर्म कर लेंगे। अब डालेंगे उसमें सरसों के दाने यानी राई और इसको अच्छे से तड़कने देंगे। उसके बाद डालेंगे हम जीरा और थोड़ा सा डालेंगे हींग। तो आप क्या करेंगे, इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग डाल दीजिए। फिर हम डालेंगे इसके अंदर कटी हुई प्याज। तो एक कटोरी मैंने बारीक प्याज को कट कर लिया है। और इसे मिलाएंगे, इसे अच्छे से भूनेंगे। तो चलिए इसे अच्छे से भून लेते हैं। तो देखिए इस तरह से भूनेंगे, इस तरह से भून लेंगे। अब इसे थोड़ी देर भूनने देते हैं एक दो मिनट के लिए। अब जब थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाए, अब इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इस तरह से आप चाहे तो दरदरा सा कूट लीजिए या आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इसका इसका टेस्ट बहुत अच्छे से आता है, इसीलिए इसे स्किप ना करें तो बेहतर है, क्योंकि इससे हमारा जो सब्जी का टेस्ट है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो चलिए इसे मिक्स कर लेते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब हम क्या करेंगे, अब ये अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो हम डालेंगे अब इसके अंदर एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, या स्वाद के अनुसार ले सकते हैं, कम ज़्यादा। अब डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब डालेंगे हम थोड़ा सा नमक या स्वादानुसार। और अब डालेंगे हम एक चम्मच कसूरी मेथी का पाउडर। आपके पास हो तो डालिए, वरना स्किप कर सकते हैं। अब डालेंगे हम थोड़ा सा गरम मसाला और अब इसे हम अच्छे से मिलाएंगे, बिल्कुल ऐसे ही। और अब हम हमें डालना है टमाटर। तो इसमें हम डालेंगे एक बारीक टमाटर काट कर, अच्छे से बारीक उसको काट लेना है और इसे हमें मिला देना है। अब चलिए इसे भी अच्छे से मिलाएंगे। तो देखिए इस तरह से मिलाने के बाद अब इसको पकाने के लिए और मसालों को देखिए इस तरह से मसाले नीचे लग जाते हैं, तो इसलिए हमें इसमें थोड़ा सा पानी डालना है। तो देखिए मैंने उसी चम्मच में एक चम्मच पानी ले लिया है। अब उसे हम डाल देंगे और इसको अच्छे से मिलाएंगे और इसे हम ढक कर दो मिनट के लिए सिर्फ पकने देंगे। दो मिनट बाद चेक करेंगे तो देखिए पानी जो था हमारा वो काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुका है। अब अब उसे हम देखिए इस तरह से हमें जो टमाटर है अगर वो सॉफ्ट हो जाते हैं तो आप इस तरह से उसे मैश कर सकते हैं ताकि जो मसाले की ग्रेवी है वो अच्छी गाढ़ी बन जाए। तो देखिए तो इस तरह से इसे हमें और एक मिनट के लिए ढककर पका लेना है। इस स्टेज पर क्या हुआ था गाइस कि मुझसे है ना वीडियो स्किप हो गया है, मैं वीडियो नहीं बना पाई हूँ, तो उसके लिए सॉरी। मैंने इसके अंदर अभी है ना जो हमने पीस के रखा था ना मूंगफली का पाउडर और नारियल का, उसे हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो इस स्टेज पर आप उसे ऐड कर दीजिए और उसको पकाने के लिए हम डालेंगे एक डेढ़ कटोरी पानी। तो इस तरह से आप पानी की क्वांटिटी डाल सकते हैं कम ज़्यादा, यानी हमें जो मसाला है उसे अच्छे से पकाना है। जो मूंगफली का पाउडर हमने डाला है ना वो अच्छे से पक जाए, उसके लिए हमें ये पानी डालकर इसे पकाना है। तो इस तरह से पानी डाल दीजिएगा। और अब डालेंगे हम ये गाढ़ी मलाई है दूध की, अगर आपके पास है तो डालिए, अगर नहीं है तो इस स्टेज पर आप दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या आपके पास क्रीम हो तो उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या दोनों ही चीज़ें नहीं है तो उस स्टेज पर आप दूध डाल सकते हैं, नहीं है तो स्किप कर सकते हैं, अगर है तो ज़रूर डालिएगा क्योंकि इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है सब्जी का। तो चलिए अब इस तरह से इसे थोड़ा सा पानी डालकर और उसे हम मिला करके और इसे ढक कर हमें अच्छे से पकाना है। तो कुछ देर बाद चेक करेंगे तो देखिए इस तरह से जो हमारी ग्रेवी है वो इस तरह से बनेगी। तो अभी भी हमारी जो ग्रेवी है अभी थोड़ी सी मतलब बाकी है पकना, तो इसे हमें और मतलब चम्मच से इसको हिला दीजिएगा और अच्छे से इसे हमें और पकाना है। बीच बीच में चम्मच से चलाते रहिएगा ताकि जो हमारी ग्रेवी है नीचे ना लगे, यानी हमारा मसाला जो है जले ना।
अब देखिए पाँच मिनट बाद फिर चेक करेंगे तो जो हमारी जो ग्रेवी है वो बनकर तैयार है। जब ग्रेवी हमारी जब मसाला रहता है, जब उसको इस तरह से पक जाता है, यानी उसका जो तेल है इस तरह से ऊपर आ जाए तो आप समझ जाइएगा मसाला पक चुका है। अब उसमें हम हमारी जो फ्राई की हुई बीन्स है उसे हम डाल देंगे, यानी हमारी जो ग्वार फली है उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। तो देखिए इस तरह से। अब हालांकि हमारे मसाला भी पक चुका है, हमारी जो फली वो भी पकी हुई है, तो उसे सिर्फ हमें एक मिनट के लिए ये मसाले के अंदर अच्छे से वो मिक्स हो जाए, बस दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए, तो इसीलिए हमें सिर्फ एक मिनट के लिए इसे ढककर पकाना है। तो देखिए एक मिनट बाद चेक कीजिएगा तो हमारा जो मसाला है वो इस तरह से, यानी हमारी जो सब्जी है इस तरह से रेडी हो गई है। अब इसे हम क्या करेंगे, इसमें हमें डालना है कटा हुआ हरा धनिया। अगर डाले तो अच्छी बात है, ना डाले फिर भी कोई बात नहीं, टेस्ट तो उसका बहुत अच्छा आएगा। तो देखिए इस तरह से हरा धनिया को हम इसके ऊपर डाल देंगे और इसे भी थोड़ी देर के लिए बस इस तरह से पकने देंगे। अब इसे ढककर पकने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए अब इस तरह से हमारी जो सब्जी है वो रेडी हो चुकी है। तो गाइज़ आप ये सब्ज़ी इस तरह से एक बार ज़रूर बनाइएगा, आप यकीन मानिए बहुत स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है। और जो मतलब बच्चे आनाकानी करते हैं ना खाने के लिए, वो भी इस सब्ज़ी को देखकर, यानी इसका जो टेक्सचर है, इसकी जो तरी है, इसका जो मसाला है, इसे देखकर ज़रूर खाएंगे। तो आप इस तरह से एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और इस तरह से आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए इसे आप कर लेते हैं सर्व। तो मैंने इस तरह से एक प्लेट ले ली है और उसमें हम निकाल रहे हैं सब्जी। ऐसे हम सर्व करेंगे। इसको आप चाहे तो ज्वार की रोटी के साथ खाइए या हमारे गेहूं की रोटी के साथ, आप इसे चावल के साथ भी खा सकते हैं, बहुत बढ़िया लगती है। तो देखिए अब हमारी जो सब्जी है वो रेडी हो गई है। और बस इस तरह से सर्व करने के बाद अब आप देख ही सकते हैं हमारी सब्जी कितनी मस्त लग रही है ना। यकीन मानिए स्वादिष्ट भी बहुत है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हाँ, वीडियो को शेयर भी कीजिएगा ताकि और भी लोग इसे बना सकें। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हाँ, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और ये घंटी है ना, इसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको अगली वीडियो आसानी से मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।